तो आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है इस चैनल में। दोस्तों आज मेरे चैनल पर ये mathematics का पहला क्लास होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आप यदि एसएससी, बैंकिंग, रेलवे किसी भी चीज की तैयारी करते हैं तो mathematics का बहुत ही बड़ा रोल है और math के क्वेश्चन आते हैं। math का एक अलग भाग होता है कि 25 नंबर 30 नंबर math से आएगा, है ना। तो mathematics आज मैं आप लोगों को बताऊंगा Number System, और एकदम बेसिक से, एकदम जड़ से, एकदम शुरू से समझाऊंगा, समझ में आ रहा? क्योंकि आप अभी हमारे चैनल पर नए आए हो, ट्वेल्थ के विद्यार्थी हो या फिर नए भी स्टूडेंट जुड़ रहे हैं, तो शुरू से हम लोग समझेंगे और एकदम कुछ भी पढ़ेंगे तो शुरू से पढ़ेंगे, समझ में आ रहा है, ताकि किसी भी विद्यार्थी को कोई दिक्कत ना हो। तो Number System ये मेरे पास आर एस अग्रवाल का math बुक है, तो इसी से मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा। और यदि आप लोगों की इच्छा हो तो आप लोग दूसरा भी बुक ले सकते हो। मैक्सिमम स्टूडेंट्स इसी को प्रीफर करते हैं, मैं भी इसको पढ़ता हूं। तो Number System जो है दोस्तों, इसको हिंदी में कहते हैं संख्या पद्धति, ठीक है। इसमें क्वेश्चन जो है कई तरह का घुमा फिरा के पूछा जाता है, जैसा आप पढ़ के जाओगे हो सकता है वैसा क्वेश्चन ना आए, उल्टा सीधा करके क्वेश्चन पूछ दे। लेकिन यदि आपको बेसिक जानकारी नहीं होगी, उस चैप्टर का मेन जड़ ही पता नहीं होगा, तो आप क्वेश्चन को पकड़ नहीं पाओगे। और एग्जाम हॉल में क्या होता है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, या तो अभी तो सीबीटी एग्जाम हो रहा है सब जगह, तो एकदम 60 सेकंड का टाइमिंग रहेगा और आपको उसी 60 सेकंड में बनाना पड़ेगा। मतलब 90 मिनट का टाइम रहता है और 100 क्वेश्चन या 120 क्वेश्चन ऐसे दिया जाता है। तो कम समय में आप लोगों को बनाना होगा, और इस कम समय में कब बना पाओगे, जब आपको बेसिक जानकारी रहेगा तब, ठीक है। तो ध्यान देना, तो डायरेक्ट क्वेश्चन बनाना शुरू करोगे तो आप फंस सकते हो, इसलिए बेसिक शुरू से हम लोग पढ़ेंगे, ध्यान देना। सबसे पहले Number System को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को मैं कुछ चीजें बता देना चाहूंगा। इस बुक को एक मिनट में रख देता हूं, ठीक है, वन मिनट रुक जाओ। तो ध्यान देना कि यहां जो मैंने चीजें लिखा है Number System में, आप लोगों को ये चीजें जानना जरूरी है। बचपन में आप लोग पढ़ते होंगे पूर्ण संख्या, प्राकृत संख्या, वो चीज मैं आपको यहां नहीं बताऊंगा। यहां हम लोगों को ये जानना जरूरी है, एक है जातीय मान, दूसरा है स्थानीय मान, ठीक है। Number System का पहला सीढ़ी यही है। इसके आगे कई प्रकार के क्वेश्चंस है जो हम आप लोगों को बताएंगे, लेकिन पहले बेस को समझो, है ना। तो पहला जातीय मान, स्थानीय मान, इसके बाद सम संख्या, विषम संख्या। उम्मीद करता हूं आप लोग ये सब बढ़िया से जानते होंगे, लेकिन एक बार मैं आप लोगों को समझा देता हूं, ठीक है, ध्यान देना। जातीय मान और स्थानीय मान क्या होता है, ध्यान दो। जैसे कि मान लेते हैं कोई संख्या है चार पांच सात आठ और यहां पर हो गया छह, ठीक है। तो इस पे पूछेगा कि पांच का जातीय मान कितना है, तो पांच का जातीय मान पांच ही होगा। ये जहां पर है ये इसका पांच का जातीय मान क्या हो गया, पांच हो गया। यहां पूछेगा सात का जातीय मान, तो सात, इसको कहता है फेस वैल्यू। क्या कहेंगे इसको, फेस वैल्यू, समझ में आ रहा है। और यदि स्थानीय मान पूछेगा तो स्थानीय मान मतलब उसके स्थान का क्या वैल्यू है। जैसे छह का स्थानीय मान, तो छह जो है इकाई स्थान में है, तो इसका क्या होगा, छह होगा। आठ का स्थानीय मान क्या होगा भाई, तो आठ क्या है, इकाई दहाई, दहाई स्थान में है तो कितना दहाई, आठ दहाई, यानी आठ गुना दस कितना हो गया, अस्सी।
हुआ ना? तो आठ का जो स्थानीय मान है वो कितना हो गया? अस्सी हो गया। उसी तरह से सात का स्थानीय मान पूछेगा तो सात लिखेंगे, इसके बाद क्या ठो अंक है? एक, दो, तो दो ठो दे देंगे, यानी इकाई दहाई सैकड़ा, मतलब सात सैकड़ा मतलब सात सौ हो गया। उसी तरह से पांच का स्थानीय मान पूछेगा तो पांच लिखेंगे, एक दो तीन, तो पांच हजार हो जाएगा। तो स्थानीय मान और जातीय मान इन दोनों में अंतर होता है। जातीय मान मतलब जहां वो है वो उसका जातीय मान हो गया, और स्थानीय मान मतलब उसके स्थान का वैल्यू, इसको कहते हैं प्लेस वैल्यू। क्या कहेंगे इसको? Place value. यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। तो स्थानीय मान और जाति मान ये दोनों चीजें आपको क्लियर हो गई। चलिए अब नेक्स्ट बढ़ते हैं। ये सब जो जितना चीज है ये आगे क्वेश्चन बनाने में यूज होगा, इसलिए ये सब चीज को समझ लेना बहुत जरूरी है, है ना। तो चलो अब आगे बढ़ते हैं। ध्यान दीजिएगा, इसको मैं मिटा देता हूं, वन मिनट। तो यहां पर देख सकते हैं कि स्थानीय मान और जाति मान हमने समझ लिया। अब हमें समझना है कि सम संख्या, ये सब चीज आप लोग बचपन में भी पढ़े होंगे। सम संख्या का मतलब क्या होता है? वैसे संख्या जो दो से पूर्णतः विभाजित होते हैं उसको इवन नंबर कहते हैं, ठीक है। वैसे संख्या जो दो से पूर्ण रूप से विभाजित होकर के शेषफल शून्य दे उसको कहते हैं सम संख्या। जैसे कि चार, बारह, सोलह, दस, ये सब क्या है? सम संख्या। उतना ज्यादा मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आप सभी जानते हैं। इसके बाद एक है विषम संख्या। विषम संख्या मतलब ऑड नंबर, वैसी संख्या जो दो से पूर्णतः विभाजित ना हो, यानी जिसका जोड़ा संभव नहीं है, जैसे कि तीन, पांच, सात, नौ, उन्नीस, इक्कीस, है ना, इस सबको कहते हैं विषम संख्या। इसके बाद है एक अभाज्य संख्या। स्टूडेंट यहां पर कंफ्यूजन होता है, एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आता है पता है? क्वेश्चन ऐसे आएगा कि 28 और 34 के बीच में कितना अभाज्य संख्या है और जितना है सबका योगफल बताओ कितना होगा। तो सबसे पहले आपको ये पता नहीं कि अभाज्य संख्या क्या है, तो 27 और इसके बीच आप कैसे खोजोगे अभाज्य संख्या? तो सबसे पहले आपको ये तो पता होना चाहिए ना कि अभाज्य संख्या कहते हैं किसको है। तो ध्यान देना कि अभाज्य संख्या किसको कहते हैं, वैसी संख्या जो सिर्फ स्वयं और एक से विभाजित हो। जैसे कि मान लेते हैं हम सात, ठीक है, सात जो है किससे विभाजित होगा दोस्तों? या तो ये खुद सात से विभाजित होगा या तो एक से विभाजित होगा। समझ में आ रहा? तो ऐसे संख्याओं को कहते हैं अभाज्य संख्या, इसको कहते हैं प्राइम नंबर। जैसे कि मान लेते हैं तेरह, है ना, ये अभाज्य संख्या। लेकिन यदि कोई कहेगा नौ, तो नौ क्या अभाज्य संख्या है? आप बताओ तो। अब हम कहेंगे कि नौ जो है नौ से और एक से विभाजित होता है, लेकिन ये तीन से भी विभाजित होता है, इसलिए ये अभाज्य संख्या बिल्कुल नहीं है। समझ में आ गया यहां तक? तो अभाज्य संख्या क्या है? वैसी संख्या जो स्वयं से और एक से सिर्फ विभाजित होती है उसको अभाज्य संख्या कहते हैं, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। देखना सह अभाज्य संख्या, एक है सह अभाज्य। अब सह अभाज्य क्या है भाई? दो ऐसी अभाज्य संख्याएं जिनका एचसीएफ वन हो, ठीक है, दो ऐसी अभाज्य संख्याएं जिनका एचसीएफ जो है वन आता है उसको कहते हैं सह अभाज्य संख्या, ठीक है। जैसे कि मान लेते हैं तेरह और सात, दोनों का एचसीएफ कितना आएगा?
दोनों का एचसीएफ कितना आएगा, वन आएगा। तो इसको कहेंगे सा अभाज्य, ठीक है, को प्राइम नंबर। इसको क्या कहेंगे, को प्राइम नंबर, सा अभाज्य संख्या। Is that clear? आगे हम लोग देखेंगे कि भाग का नियम, ये आप लोग टेंथ में पढ़ चुके हैं। भाग का नियम, ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में। भाग का नियम कहने का मतलब एक फॉर्मूला है, ध्यान दीजिएगा कि भाज्य बराबर होता है भाजक गुना भागफल जोड़ शेष या शेषफल, है ना। भाज्य बराबर भाजक गुना भागफल जोड़ शेष। अब भाज्य क्या है, भाजक क्या है, भागफल क्या है, शेष क्या है, ये आप लोगों को पता है। जैसे कि मान लेते हैं हम चार को, मान लेते हैं चालीस को भाग देंगे छह से तो कितना होगा, तो इसको भाग देंगे तो कितना होगा, छह छह के होगा छत्तीस, फिर बचेगा चार, इस तरह से फिर यहाँ जीरो देंगे, ये कटते रहेगा, इसके यानी पॉइंट में भाग लगेगा। तो ये क्या हो गया, ये हो गया भाज्य। भाज्य मतलब जिसको भाग दे रहे हैं। भाजक हो गया आपका ये वाला छह, यानी जिससे भाग दे रहे हैं। भागफल मतलब यहां जो आता है कितना बार में गया उसको कहते हैं भागफल, और जो सबसे नीचे आ गया इसको कहते हैं रिमाइंडर, ठीक है, यानी इसको कहते हैं शेषफल। तो भाग का नियम क्या कहता है कि भाज्य बराबर भाजक गुना भागफल जोड़ शेष। तो Number System में आप लोगों को क्वेश्चन डायरेक्ट पूछेगा कि यदि किसी भाग में मान लेते हैं भाजक इतना है, भागफल इतना है और भाज्य इतना है, तो शेषफल क्या होगा, आपको बना के दिखाना होगा। तो ये इस फॉर्मूला को याद रखिएगा कि भाज्य बराबर भाजक गुना भागफल जोड़ शेष होता है। यहां तक समझ में आया। अब हम लोगों को एक चीज जानना जरूरी है, विभाज्यता की नियम। देखिए विभाज्यता की जांच, विभाज्यता की जांच कैसे करेंगे भाई, ध्यान दो। विभाज्यता की जांच दोस्तों, कोई भी संख्या दो से कैसे विभाजित है कि नहीं है, तीन से विभाजित है कि नहीं, एग्जाम में क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ देता है। कैसे क्वेश्चन पूछता है देखो, जैसे दे दिया चार छह नौ तीन सात दो नौ, अब कह देगा क्या ये संख्या तीन से विभाजित होगी, हाँ या नहीं, ठीक है, क्या यह संख्या तीन से विभाजित होगी। तो यदि हम लोग भाग देने बैठेंगे तो भाग, भाग देने में बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, कम से कम एक मिनट का तो टाइम लोगे ही अब भाग देने में। लेकिन यदि हम लोग ट्रिक से बनाएंगे, इसके विभाज्यता की जांच करके देखेंगे, हमको पता रहेगा कि तीन से भाग कहां कहां भाग लगता है, कौन सा संख्या तीन से पूरा पूरा कट जाएगा। ये चीज यदि हमको पहले से पता रहेगा तब हम देखते ही बता देंगे कि इठो संख्या तीन से कटेगा कि तीन से नहीं कटेगा। उसी तरह से सब संख्या का एक अलग अलग रूल है, ठीक है, कि दो से कौन कौन संख्या विभाजित हो जाएगा, तीन से कौन संख्या विभाजित हो जाएगा, चार से होगा कि नहीं, नौ से होगा कि नहीं, तो वो समझा देते हैं हम, ध्यान देना। सबसे पहला बात है कि दो से विभाज्यता की जांच। तो ध्यान देना, किसी भी संख्या के अंत में यानी इकाई अंक जो है यदि दो का गुणज है यानी सम संख्या है और जीरो है तो वो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाएगा। जैसे कि चार छह नौ तीन, यहां मान लेते हैं जीरो दे दिए, या फिर दे दिए नौ तीन छह चार, यहां पर दो दिए, आठ दिए, चार दिए, यानी लास्ट में अंतिम संख्या जो है यदि सम संख्या रहता है तो दो से कोई भी संख्या कट जाएगा, ठीक है। यानी किसी भी संख्या के लास्ट में यदि जीरो रहेगा या फिर कोई सम संख्या रहेगा तो वो दो से पूर्ण रूप से विभाजित हो जाएगा। यहां तक समझ में आ गया? यानी कैसे जानेंगे कि दो से विभाजित है कि नहीं, तो लास्ट में देखेंगे यदि जीरो रहेगा और लास्ट में यदि सम संख्या रहेगा तो हम डायरेक्ट बोल देंगे कि हाँ ये संख्या जो है दो से विभाजित हो जाएगा। क्लियर हो गया? चलो अब आते हैं कि चार से विभाज्यता का नियम। चार से विभाज्यता का नियम क्या कहता है? मान लेते हैं कोई एक संख्या लेते हैं नौ तीन छह चार दो तीन, या फिर यहां पर ले लिए चार, ठीक है। तो दो से विभाज्यता की जांच के लिए हम लास्ट का एक ठो देखते थे, तो चार की विभाज्यता की जांच के लिए हम लास्ट का दो ठो देखेंगे, ठीक है। उसी तरह से आठ की विभाज्यता की जब जांच करेंगे तो लास्ट का तीन ठो देखेंगे, और जब सोलह से विभाज्यता की जांच करेंगे तो लास्ट का हम चार ठो देखेंगे। समझ में आ रहा? इस तरह जितना गुणज बढ़ता चलेगा उतना इधर हम डिजिट बढ़ाते चलेंगे। समझ में आ रहा? तो चार से विभाज्यता की जांच कैसे करेंगे? लास्ट का दो संख्या देखो तो कितना है, चौंतीस। तो क्या चार से चौंतीस विभाग होगा? चार अट्ठे बत्तीस से होता है, दो बच जाएगा, तो ये विभाजित नहीं हो पाएगा, यानी ये जो है ये पूरा संख्या भी चार से विभाजित नहीं होगा। समझ में आ गया? तो इस तरह ये रूल होता है। आठ से विभाज्यता की जांच कैसे करोगे? उसी तरह से तीन ठो संख्या देखना। सोलह से विभाज्यता की जांच कैसे करोगे? उसी तरह से चार ठो संख्या देखना। क्लियर हो गया? तो ये आप समझ गए कि सम संख्या से विभाज्यता की जांच कैसे करेंगे। चलो अब नेक्स्ट है कि तीन और नौ। देखो कोई भी संख्या मान लेते हैं, जैसे दे दिया नौ तीन छह और फिर नौ, ठीक है, और फिर दे दिया मैंने इतना, तो क्या ये संख्या जो है तीन से विभाजित हो जाएगी? पूर्ण रूप से तीन से विभाजित हो जाएगी ये संख्या। तो इसको रूल क्या कहता है दोस्तों कि इसके सभी अंकों को आप जोड़ दो, सभी अंकों को जोड़ दो और जोड़ के जो निकलेगा उसको देखो कि वो तीन से विभाजित होता है कि नहीं होता है। यदि होता है तो ये पूरा भी तीन से विभाजित हो जाएगा। तो देखो तो कितना हो गया, नौ तीन बारह, बारह छह, बारह छह अठारह, अठारह और नौ हो गया सत्ताईस, सत्ताईस और एक हो गया अट्ठाईस, अट्ठाईस और पांच कितना हो गया तैतीस, तैतीस आ गया। क्या तीन से कटेगा? हाँ कट जाएगा, यानी ये जो पूरा भी क्या होगा तीन से पूरा पूरा कट जाएगा। समझ में आ रहा है? यानी जोड़ के देखेंगे सब ठो, यदि तीन से कट जाता है तो ये पूरा भी संख्या तीन से विभाजित हो जाएगा, और यदि जोड़ के देखेंगे नहीं कटता है तो ये पूरा संख्या तीन से विभाजित नहीं होगा किसी भी हाल में। वही कंडीशन होता है नौ से विभाज्यता की जांच में, सबको जोड़ के देखिएगा और यदि नौ से विभाजित हो जाता है तो वो पूरा संख्या भी नौ से विभाजित होगा। जैसे कि एक उदाहरण देते हैं, जैसे कि मान लेते हैं चार पांच और यहां दे दिया मैंने पांच चार, क्या ये संख्या नौ से विभाजित होगा? या फिर यहां तो चार ठो लिखा हुआ है अंक और भी कई लंबा रहेगा, तो कैसे जांच करेंगे? तो उसी तरह से सबको जोड़ देंगे, है ना, चार प्लस पांच प्लस पांच प्लस चार, तो देखो तो भाई कितना हो गया, चार और पांच नौ, नौ पांच चौदह और चौदह चार कितना हो गया अठारह आ रहा है ना, यानी अठारह नौ से कटेगा कि नहीं, कट जाएगा, मतलब इठो भी पूरा पूरा नौ से कट जाएगा। समझ में आ रहा है? तो विभाज्यता के नियम का क्या मतलब ये हुआ कि जोड़ के देखेंगे यदि अंकों का योग विभाजित होता है तो पूरी संख्या भी विभाजित हो जाएगी। और उसी तरह से नौ के सिचुएशन में भी यही कंडीशन होता है कि यदि अंकों का योग जो है नौ से विभाजित हो जाएगा तो वो पूरी की पूरी संख्या भी नौ से विभाजित हो जाएगी। यहां तक क्लियर है? चलो अब देखते हैं कि छह से विभाज्यता का नियम क्या कहता है। छह से विभाज्यता का जो नियम है दोस्तों, ध्यान देना कि यदि कोई संख्या यदि कोई संख्या दो और तीन दोनों से कट जाता है तो वो छह से भी कटेगा, ठीक है, क्योंकि छह जो है दो और तीन से मिलके बना है, दो तिया छह, तो कोई संख्या जो दो और तीन दोनों से कटे वो छह से भी कटेगा। तो कोई एक संख्या आप बताओ जो दो और तीन दोनों से कटता हो, जैसे कि मान लेते हैं हम अठारह, ये दो से भी कटेगा दोनों में अठारह, और तीन से भी कटेगा तीन छक्का अठारह, तो ये संख्या जो छह से भी कटेगा। समझ में आ रहा है? जैसे कि मान लेते हैं चौवन, तो ये दो से भी कटेगा तीन से भी कटेगा, तो ये संख्या छह से भी कटेगा, कटेगा कि नहीं आप चेक करके देखो अभी। जैसे कि मान लेते हैं तीस, ये दो से भी कटेगा तीन से भी कटेगा, यानी छह से भी ये कटेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि छह से हम कैसे चेक करेंगे कि छह से विभाजित होगा कि नहीं होगा, तो क्या होगा, दो से और तीन से दोनों से विभाजित होना चाहिए, ठीक है। एक हमारा आ जाता है सेवन और इलेवन, उसको हम जब Number System स्टार्ट करेंगे तो उसमें बताएंगे आप लोगों को कि सात और ग्यारह से हम जांच कैसे करेंगे, क्योंकि उसका एक नियम अलग है। यहां पर देख लो कि पांच, ये तो बहुत सस्ता है, पांच से विभाजित होगा कि नहीं, यदि लास्ट में पांच है और जीरो है तो कोई भी संख्या पांच से विभाजित हो जाएगा, होगा कि नहीं। लास्ट में यदि जीरो आएगा, कितना लंबा संख्या रहे, तीन नौ नौ तीन चार पांच जीरो, तो लास्ट में जीरो रहेगा तो पांच से कट जाएगा, और लास्ट में यदि पांच रहेगा फिर भी पांच से कट जाएगा। और दस का तो आप सभी जानते हैं कि यदि लास्ट में जीरो है तो वो दस से तो कटेगा ही कटेगा, हंड्रेड परसेंट कटेगा, है ना। तो ये कुछ रूल्स है। और बचा सात और ग्यारह, सात और ग्यारह की जांच, ठीक है। तो इस चैप्टर का तो हम आपको इंट्रोडक्शन दे दिए, तो सात और ग्यारह की जो जांच है इसको जब हम चैप्टर शुरू करेंगे तब आप लोगों को बताएंगे कि इसकी जांच कैसे होती है। फिलहाल आप लोग इतना याद करके रखना कि जो भी मैंने चीजें बताई एक बार घर पे प्रैक्टिस कर लेना, नोट्स बनाना हो तो बना सकते हो। मेनली दिमाग में ये होना चाहिए कि स्थानीय मान क्या है, सम संख्या क्या होता है, विषम संख्या क्या है, सअभाजित संख्या क्या होती है, ये सब चीज आप लोग शुरू से जानते हो। तो दोस्तों अभी आप लोगों को करना क्या है, यहाँ जितनी भी चीजें मैंने आप लोगों को बताई ये सारी चीजें आप लोगों को याद कर लेना है कि सम संख्या किसको कहते हैं, मतलब दिमाग में बैठा लेना यार कि सम संख्या ये है, विषम संख्या ये है, ये ऐसे होता है, ये विभाज्यता की जांच है। खटाक से कोई पूछेगा कि बयालीस छह से कटेगा कि नहीं, या फिर बयालीस ही नहीं कोई पांच अंक का संख्या दे देगा, कोई लंबा सा दे देगा संख्या इतना छह नौ तीन दो, ठीक है। और पूछेगा कि इठो पूरा संख्या नौ से कटेगा कि नहीं, चेक करके बताओ हाँ या नहीं। तो आप लोग क्या करोगे, एक एक टू भाग देना शुरू करोगे? नहीं, जो हम बताए वहां पर नियम कि तीन से विभाज्यता की जांच कैसे करेंगे, छह से विभाज्यता की जांच कैसे करेंगे, वो रूल अपनाना है और ये सभी चीजों को याद रखना है, ठीक है। सात और ग्यारह के बारे में एक अलग नियम होता है, इसको हम बताएंगे नेक्स्ट क्लास में। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है इसलिए, समझ में आ गया। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।